हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, अगर आप चाहो तो इनको भी स्टडी कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि डेली हम लोग अलग-अलग टाइप के 5 से 6 वीडियोस तो कवर करते ही है। कुछ वीडियोस, अ, अगर देखा गया तो पर्टिकुलर न्यूज़ से रिलेटेड रहता है, कुछ पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड रहता है। अभी रिजल्ट का सिलसिला होगा तो रिजल्ट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आएंगे। प्लस देखा गया तो कुछ पेनी स्टॉक से रिलेटेड रहते हैं, कभी micro cap, mid cap, small cap, right, अलग-अलग रिपोर्ट रिसर्च से रिलेटेड खबरें यहाँ पे रहती है। तो अलग-अलग टाइप के वीडियोस मैं यहाँ पे बनाते रहता हूँ। सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों इस वीडियो की, तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक यस एक और रिपोर्ट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इस प्रकार के जो रिपोर्ट रिलीज होते हैं वो आप लोगों ने ज़रूर रीड करने चाहिए। मैंने कहा है कि रीड करने चाहिए, भरोसा करना है नहीं करना है, कैलकुलेशन ये पूरा आप लोगों के ऊपर रहता है। बट अगर आप लोग उसको फॉलो ही नहीं करोगे तो ये पर्सनली मुझे तो गलत बात यहाँ पे लगती है। जैसे मैंने कहा कि मैं बहुत सारे रिपोर्ट्स पढ़ता हूँ और कुछ रिपोर्ट्स तो मुझे इतने वाहियात रखते हैं कि मैं वो आपके सामने भी नहीं लेके आता हूँ। बट इतना कहना चाहूँगा कि आप लोगों ने वो पढ़ने की हैबिट होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो इससे रिलेटेड आप लोगों को बहुत सारी चीज़ों का अंदाज़ा यहाँ पे आ जाता है। ठीक है, सो यहाँ पे हम लोग जिस रिपोर्ट की बात करने वाले हैं वो कौन सी रिपोर्ट रहने वाली है, तो दोस्तों जेफरीज की। यस, जेफरीज से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो क्रिस वुड की ये जो रिपोर्ट रहती है दोस्तों ये वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा पॉपुलर रहती है। पॉपुलर रहती है इज इक्वल टू 100% भविष्यवाणी सच होती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने अगेन एंड अगेन आप लोगों को ये चीज़ बताई है कि अगर आप एक मार्केट में हो एंड अगर आप एक डिसेंट इन्वेस्टर हो या फिर एनालिस्ट हो तो आपको ये समझ में आना चाहिए मार्केट का खेल ये प्रोबेबिलिटी के ऊपर है, ना कि परफेक्शन, परफेक्शन के ऊपर। यहाँ पे कोई भी परफेक्ट नहीं है, बड़े-बड़े प्लेयर्स आप लोगों ने देखा है लॉस करते हैं, वॉरेन बफे जी ने भी बहुत बार लॉस किया है, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। सो ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि कभी भी कोई भी रिपोर्ट आती है तो इससे रिलेटेड अगर हम लोग देखते हैं कोई भी रिपोर्ट अगर फेल हो जाती है तो बहुत सारे लोग मतलब क्रिटिसाइज भी कर देते हैं उस रिपोर्ट को, सर देखिए क्या घटिया रिपोर्ट थी करके। तो ऐसी बात नहीं है। मैं अगेन कहना चाहूँगा कि प्रोबेबिलिटी देखनी चाहिए कि 10 में से अगर यहाँ पे 6 से 7 बार अगर वो बातें यहाँ पे बता रहे, अगर वो सच हो रही है तो डेफिनेटली उस रिपोर्ट्स को अच्छे ही यहाँ पे माना जाता है, 100% कोई सही नहीं होता है। तो ठीक है, तो अभी हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं, जैसे मैंने कहा ये जेफरीज से रिलेटेड क्रिस वुड की यहाँ पे रिपोर्ट है एंड इस रिपोर्ट में बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे कवर किया गया है। तो उसमें अगर देखा गया तो यूएस को भी कवर किया गया है, रिसेशन से रिलेटेड बातें कवर की है, हमारे इंडिया की भी बातें कुछ कवर की गई है, राइट। तो हम लोगों को यहाँ पे ज़रूर रीड करना है और जैसे मैंने आप लोगों को कहा ब्लाइंडली कॉपी करना नहीं है, जो भी आपको वैलिड पॉइंट लगते हैं आप उसको फर्दर रिसर्च एंड स्टडी कर सकते हो।
तो दोस्तों वापस हम लोग आ चुके हैं एक दूसरे स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, देखिए उन्होंने शुरुआत यहाँ पे की है दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी अमेरिका की। यस, ये हर किसी को यहाँ पे पता ही है। अमेरिका की बात करें तो वहाँ पे अगर मार्केट को कुछ हो जाता है तो पूरे दुनिया भर के बाजार नीचे आ जाते हैं, जिसमें हमारा मार्केट भी हम लोगों ने इसमें एक्सपीरियंस किया है। सो अमेरिका से रिलेटेड उन्होंने कुछ यहाँ पे बातें बताई है एंड उन्होंने बताया कि अमेरिका का बाजार का माहौल फिलहाल ठीक नज़र नहीं आ रहा है। यस दोस्तों, इसमें देखा गया तो कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, बट उन्होंने यहाँ पे बताया है कि यूएस STOCKMARKET की बात करें तो उसकी भी बैंड यहाँ पे बच सकती है, यूएस STOCKMARKET नीचे भी यहाँ पे आ सकता है एंड उसके पीछे का रीज़न रहने वाला है इंटरेस्ट रेट। यस, वहाँ पे INFLATION बहुत ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है एंड इसके चलते एफओएमसी की बैठक या फिर FEDERAL RESERVE बहुत ही ज़्यादा सख्त कदम उठाने वाले हैं। इंटरेस्ट रेट उनको मल्टीपल टाइम्स को हाइक करना ही पड़ेगा एंड बड़े-बड़े बेसिस पॉइंट से उनको ये रेट्स हाइक यहाँ पे करने पड़ेंगे। सो डेफिनेटली अमेरिका ने जो 40 से 50 साल में वो कभी फेस नहीं किया है, वो उनको मतलब ऐसे ऐसे सिचुएशंस देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो इसके चलते ये जो आने वाला दौर है अमेरिकन बाजार में वो थोड़ा सा चैलेंजिंग पार्ट यहाँ पे रहने वाला है। देखा गया हम लोग रोज़ इस चीज़ से रिलेटेड स्टडी करते रहते तो इसमें मुझे नया कोई पॉइंट लगा नहीं, बट यस यही पॉइंट्स हम लोगों को यहाँ पे क्रिस वुड के रिपोर्ट में शुरुआत में मेंशन करते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने यहाँ पे बताया कि जो भी, अ, कंपनीज की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने बताया कि सबसे ज़्यादा रिस्क तो डेफिनेटली एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को ही। अगर मैं कुछ बाकी के भी रिपोर्ट्स को थोड़ा बहुत यहाँ पे ऐड ऑन करके आप लोगों को कुछ पॉइंट्स बताना चाहूँगा जो जो मुझे इंपॉर्टेंट लगते हैं वो। सो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा खतरे में रहने वाली है। इसके पीछे का लॉजिक भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया था कि अगर आप लोगों की, अ, सैलरी फॉर एग्जांपल दस हज़ार से अगर कम होके सिर्फ पाँच हज़ार रहती है तो आप क्या खर्चा एंटरटेनमेंट के ऊपर करना पसंद करोगे? तो बिल्कुल भी नहीं। सो ये ऑलरेडी ये सारी बातें यहाँ पे मैंने कवर करके रखी थी, इसीलिए नेटफ्लिक्स जैसे कंपनी आप देख सकते हो कितने हायर लेवल से नीचे आ चुकी है। प्लस उनका, अ, रशिया वर्सेस यूक्रेन से रिलेटेड जो, अ, कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है उसमें अमेरिका भी इन्वॉल्व है। अमेरिका ने हम लोगों ने ये भी देख लिया कि वहाँ से जो बिजनेस है वो विड्रॉ करते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो ये सारी चीज़ें एक टाइम पे ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, राइट। इंटरेस्ट रेट हाइक होगा, INFLATION जैसी चीज़ों से वो परेशान है वो भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। प्लस यहाँ पे रशिया वर्सेस यूक्रेन के चलते उनको दिक्कतें देखने को मिल रही है। सो इन सभी को ऐड ऑन करोगे तो अमेरिकन बाजार आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा टफ सिचुएशन से जाने वाला है, ये बातें उन्होंने यहाँ पे बताई है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें सेकंड पॉइंट जो उन्होंने यहाँ पे कवर किया है वो किया है क्रिप्टो मार्केट से रिलेटेड। यस, क्रिप्टो मार्केट से रिलेटेड उन्होंने यहाँ पे बताया है कि, अ, वाकई में देखा गया तो हालत बहुत ही गंभीर नज़र यहाँ पे आ रही है। अ, मतलब बिटकॉइन की अगर हम लोग बात करें, जितने भी क्रिप्टो से बहुत ही बुरी तरीके से गिरते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट उन्होंने कहा है कि इन चीज़ों के चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें क्रिप्टो या फिर गोल्ड, राइट, इनको आप best tool for the hedging as a इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हो। ये उनका कहना है जो कि आप उनके रिपोर्ट्स में यहाँ पे साफ-साफ यहाँ पे पढ़ सकते हो। सो ये भी पॉइंट उन्होंने मेंशन करके बताया है।
बहुत सारे लोगों को इनमें इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रहेगा। बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे होंगे कि इंडिया का पॉइंट कब आ रहा है। तो दोस्तों चलिए मैं इंडिया के पॉइंट के ऊपर ही डायरेक्टली यहाँ पे आना चाहूँगा। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, ये मैं कोई अपने मन से बात नहीं कर रहा हूँ, बड़ा चढ़ा कर नहीं कर रहा हूँ, जो उन्होंने पॉइंट्स यहाँ पे सामने रखे हैं वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। तो उन्होंने बताया कि फिलहाल जो भी ग्लोबली जितनी भी मार्केट है उसमें रिटर्न का पता नहीं, बट कंपैरेटिवली अगर कोई स्टेबल मार्केट नज़र आ रहा है, स्टेबल, तो इंडिया का मार्केट फिलहाल तो नज़र आ रहा है, जो कि बहुत कुछ हद तक हम लोग को सच भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। उन्होंने ये नहीं कहा कि रॉकेट की तरह ऐसा भागेगा, बट येस स्टेबल देखने को मिल रहा है। बाकी के मार्केट तो नीचे 10, 20, 30 परसेंट गिर रहे इंडेक्स, वहाँ पे इंडिया का मार्केट एक अच्छा खासा साइडवेज तो पैटर्न कम से कम यहाँ पे दिखा रहा है, जो कि एक अच्छी बात यहाँ पे ज़रूर है। प्लस उन्होंने ये भी बताया कि यहाँ पे इंडिया में बहुत सारी चीज़ें हम लोग को चेंज होती हुई देखने को मिल रही है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, इन इनके पास बहुत ज़्यादा पावर आ चुकी है एंड ये पावर कहाँ से आई है हर किसी को यहाँ पे पता है, because of retail investor. So Nifty को जो भी सपोर्ट यहाँ पे मिल रहा है वो कंप्लीटली यहाँ पे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के बाइंग के वजह से मिल रहा है एंड इसी के चलते इंडियन मार्केट टिका हुआ है। एंड ये पार्टिसिपेशन अगर ऐसा ही बढ़ता रहा तो भविष्य की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, ये जो भविष्य की बातें करते हैं वो एक दो दिन की बात नहीं, ये लगभग 10 से 25 से 30 साल की इतना लंबा लंबा बात करते हैं। तो उन्होंने यहाँ पे बताया कि इतने आगे आने वाले फ्यूचर में अगर इंडियन मार्केट में इस तरीके से पार्टिसिपेशन बढ़ेगा तो डेफिनेटली इंडियन मार्केट का जो बेस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा। एंड वैसे भी देखा गया तो आज तक हम लोगों ने देखा है कि फॉरेन इन्वेस्टर एंटर करते हैं तो मार्केट भागता है, फॉरेन इन्वेस्टर एग्जिट करते हैं तो मार्केट गिरता है, ऐसा ही देखने को मिला था। बट फिलहाल की अगर हम लोग बात करें, जो भी हम कह सकते हैं कि जो ड्राइविंग जो रहता है उसका जो स्टेयरिंग है, गाड़ी का स्टेयरिंग, वो यहाँ पे फिलहाल तो इंडिया के पास ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पूरा कंट्रोल तो नहीं है, बट येस जितना जितना ये पार्टिसिपेशन बढ़ता चला जाएगा उतना ही इंडियन मार्केट के लिए ये चीज़ें अच्छी खासी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है। प्लस उन्होंने ये भी कहा है कि इसका अर्थ ये नहीं कि इंडियन मार्केट यहाँ पे सबसे जुदा हो गया करके, यहाँ पे हम लोग को वो साइडवेज इसीलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि इंडिया में भी आने वाले जो एमपीसी के जो बैठक रहेंगे वहाँ पे जो मॉनेटरी पॉलिसियाँ रहेंगी आरबीआई के ओर से बहुत ही सख्त कदम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो डेफिनेटली ये भी चीज़ें हम लोग को आगे भविष्य में देखने को मिलेगी। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर नेक्स्ट एमपीसी की बैठक कब होगी, तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ये ऑलरेडी एक वीडियो में बताया था, तो अगस्त, अगस्त में हम लोग को ये बैठक देखने को मिलने वाली है। अगर यहाँ पे डेट चेंज नहीं होगी होगी तो मैं आपको बताना चाहूँगा दो से लेकर चार तारीख, ये फिलहाल तो पुराने हिसाब से ये डेट शेड्यूल्ड की गई थी, अभी पता नहीं आगे जाके यही चीज़ कंटिन्यू होगी या नहीं होगी। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे बताया गया है कि इंडिया के हिसाब से ही यस उन्होंने यहाँ पे जो बात बोली है कि कौन सा सेक्टर अच्छा कर सकता है, राइट, ये मैं पर्सनली नहीं बोल रहा दोस्तों, अगेन कहना चाहूँगा। तो उन्होंने कहा है कि इंडिया में सबको रियल इस्टेट रेसिडेंशियल सेक्टर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल सकता है, सबको चौंका सकता है कि कोई अगर सोच भी नहीं रहा होगा उस तरीके का परफॉर्मेंस हम लोग को इंडिया में रियल इस्टेट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। ये भी हम लोग को क्रिस वुड के रिपोर्ट में फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों कि इस रिपोर्ट को पढ़कर ये मतलब ठीक तो लगा, बट रियल इस्टेट अगर देखा गया वैसे ही मार्केट के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की सेक्टर यहाँ पे माना जाता है। बट स्टिल अगर आप लोग रियल इस्टेट में यहाँ पे अगर कोई स्टॉक स्टडी करना चाहते हो, यहाँ पे मैं अगेन कहना चाहूँगा इन्वेस्टमेंट के लिए ये हमेशा आप लोगों के लिए आखिरी चॉइस होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट करना है तो अच्छे खासे सेक्टर में चले जाओ, रियल इस्टेट थोड़ा सा चैलेंजिंग रहता है, बट फिर भी अगर आपको स्टडी करना है रियल इस्टेट में कौन से कंपनीज अच्छा कर सकते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले आप चाहो तो गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के और फोकस रख सकते हो, राइट। गोदरेज प्रॉपर्टीज़, इसका अर्थ ये नहीं, ये देखिए पाँच पाँच साल में कितने रिटर्न्स है, 158%, चलो वो भी ठीक ही है वैसा भी अगर देखा गया तो, मतलब ये तो मैं टॉप टॉप नॉच स्टॉक में आपको दिखा रहा हूँ जिस सेक्टर का ओवरऑल सेक्टर देखा गया तो इतना कोई बूस्ट हम लोग को देखने को नहीं मिलता है। बट अगर आप स्टडी करना चाहते हो गोदरेज प्रॉपर्टी को स्टडी कर सकते हो। देन नेक्स्ट अगर आप लोगों को स्टडी करना है तो ओबेरॉय रियल्टी, इस कंपनीज को स्टडी यहाँ पे कर सकते हैं। दो ब्रांड बहुत बड़े नाम के हैं, राइट, इसके चलते आप लोगों ने इनको स्टडी करना चाहिए। देन अगर आप लोगों को तीसरा कोई कंपनी पर ये बहुत ही ज़्यादा रिस्क है, लोधा बिल्डर, मैक्रोटेक डेवलपर्स, ये भी मैंने आप लोगों को बताया था, इनको एक पॉलिटिकल एडवांटेज भी मिलता है, राइट, तो अब चाहो तो इसको भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन अगर आप लोगों को एक और कंपनी स्टडी करनी है तो फिनिक्स मिल्स, इस कंपनी को भी आप लोग चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो रिपोर्ट में अगर देखा गया तो उन्होंने सेक्टर से रिलेटेड पर्सनली अगर मतलब कोई पॉइंट हाईलाइट किया था तो रियल इस्टेट रेसिडेंशियल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, इससे रिलेटेड ही उन्होंने यहाँ पे क्या किया था, ज़्यादा फोकस यहाँ पे बनाकर यहाँ पे रखा था। एंड जो कैपेक्स से रिलेटेड जो बातें हम लोग को देखने को मिली थी, बड़ा कैपेक्स, वो अभी तक नज़र यहाँ पे नहीं आया। एंड जैसे ही आ जाएगा तो इनको भी बहुत कुछ हद तक हम लोग को फ़ायदा मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगा, ये भी बातें हम लोग को रिपोर्ट में देखने को यहाँ पे मिली थी। बट ओवरऑल उन्होंने इतना ही कहा है कि दुनिया में जितने भी मार्केट है उसमें से कंपैरेटिवली स्टेबल मार्केट अगर देखा गया, मैं अगेन शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ दोस्तों, स्टेबल मतलब साइडवेज पैटर्न पे चल रहा है, तो इंडिया मार्केट ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट। बाकी के मार्केट की बात करें, यूएस में तो बहुत ज़्यादा चैलेंजेस फिलहाल तो यहाँ पे आने वाले समय में देखने को मिलने वाले, बट यूएस की इकोनॉमी इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है कि मतलब वो गिरेगा तो बाकी के मार्केट के ऊपर भी हम लोग को गजब का प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, तो इस चीज़ को हम लोग इग्नोर भी नहीं कर सकते। सो जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी दोस्तों, ये इस तरीके के अलग अलग रिपोर्ट्स वाली चीज़ें यहाँ पे आती रहती है। अभी इसके ऊपर आप लोगों को कौन से पॉइंट ऐसे लगे जो कि जेन्युइन वैलिड आपको लगे कि हाँ सही है, एंड कौन से लगे कि नहीं सर ये तो बेतुके है, तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में यहाँ पे बता सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये भी मुझे अगर आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को बेसिक लेक्चर्स है, आप लोगों को सीखने के लिए एक मार्केट से रिलेटेड अंदाजा यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये सारे आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे। सो वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।